दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बैल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं उस काम में लगावां थोड़ा आगे बढ़ते हैं अर्थ्राइटिस पे चलते हैं अर्थ्राइटिस दो तरह का रुमेटिड और ऑस्टियों दोनों तरह के अर्थ्राइटिस में एक मेडिसिन तो मैं पहले ही बता चुका हूं चूना जिसको आप कभी इस्तेमाल करिए दूसरी मेडिसिन भी पहले इसे बता दिया है लेकिन रिपीट कर रहा हूं मेंधी का दाना best medicine arthritis के लिए दोनों ही arthritis के लिए रोबेटिट है तो osteo है तो लेने का तरीका बता चुका हूं एक छोटा चंबच मेंदी का दाना एक किलास गरब पानी में रात को डालना सभेरे उठके पानी सिपसी पीना आप दाना चबाटे करहां तो अर्थराइटिस के और एक एक एक्स्ट्रा मेडिसिन अपने बताने जा रहा हूं अर्थराइटिस के लिए ऐसे अर्थराइटिक पेशिंट जो टोटली बैड रिडिन हो गए चानीस साल से उनको तकलीफ है कोई बोलेगा 30 साल से तकलीफ है किसी को 20 साल से तकलीफ है और ऐसी कंडिशन हो सकती है कि वो दो कदम भी ना चल सके हाथ भी नहीं हिला सके इतना दर्द उनको होता है लेटे रहते हैं बैट पे करबट भी नहीं बजल सकते उस कंडिशन के लिए जिनको बहुत पुरानी अर्थराइटिस है 20 साल 25 साल बंग रहता है उनके लिए एक स्पेशल मेडिसन है जो उसी के लिए काम आती है वो एक पेड़ से बनती है एक पेड़ होता है उसको हम कहते हार सिंगा पारी जन स्कृत को पारी जात कहते हैं उसमें सफेद रंग के फूल ऑते हैं और नारंगी में की टेंडी है सफेद रंग का फूल धश्व लोटा था नारंकी दंडी होती है पूल में बहुत तेज-खुश्पू gået रात को ही फूल खिलते हैं सुबह जब आप उठेंगे तो वो जमीन में गिरे हुए मिलते हैं वो है परिजाद वो है हारसिका है है जी रात कि नहीं अलग है हारसिका रहा है पारिजाद कुछ ऐसे हो सकते हैं दो-चार परसंट लेकिन जादा गिर जाए और ध्यान ये रखिए कि रात को ये फूल खिलते हैं खुश्बू बहुत तेज होती है दूर तक आती है डंडी हमेशा उसकी नारंगी होती है इस्टेप कार्ट उसका औरेंज होता है और फूल जो है सफेद ये पेड़ें अब चावल मिक्यों डालते हैं वो तो मुझे नहीं मालूम है आप इसके पत्ते लेजिए येबेड़के पत्ते है छे से साथ पत्ते लेना है एक बारए और उसको पीषना है पत्थर पीष लीजी जे थोड़ा पानी लालके पिस गया तो एक लास पानी में म मिला के पीसा हुआ चत्मी मिला के उसको बॉयल करना है पानी को और इतना बॉयल करना है कि पानी आदा हो जाए काड़ा बन गया अब यह जो काड़ा बन गया है इसको ठंडा करके फिर पीना और ये सबेरे ही पीना है तो इसलिए रात को बना के रख दीजे सुबह उठकर इसको खाली पेट पीड़ीजे और पिला दीजे जिनको भी पुराना जोडों का दर्द है दस साल हो गया, बीस साल हो गया, पंदरेट पिचीस साल हो गया, बहुत तकलीफ है, चल नहीं सकते हैं, बैट नहीं सकते हैं, उठ नहीं सकते हैं, ये उन सब के रिए अमरुत की तरह से काम करता है, हाँ, वही है, तीन महीने लगातार दे दो, फिर ब्रेक कर देना, फिर और मैंने इसमें देखा है कि ज़्यादातर केस एक से गेड़ महिने में ही ठीक हो जाए तीन महिने तर तो बहुत रेर केस हैं जिपको लेना हुआ दोस्तों सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें फिर लाइप, कमेंट और शेयर करें और हां, हमारा Android एप डाउनलोड करना ना भूले